नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम एक ऐसे नए एसेट्स मैनेजमेंट कंपनी के बारे में देखने वाले हैं जिनका कि इन्वेस्टमेंट इक्विटी सेगमेंट के स्मॉल कैप फंड्स के अंदर होगा, जिसकी लॉन्चिंग अभी अक्टूबर 2023 में हुई है और अभी इसका NFO का जो सब्सक्रिप्शन है वो ओपन है 6 अक्टूबर से लेकर के 20 अक्टूबर के बीच में। अभी आप इसके NFO में अपना सब्सक्रिप्शन करवा सकते हैं। अभी हम दोस्तों बात कर रहे थे Baroda BNP Paribas mutual funds के बारे में, और ये एसेट्स मैनेजमेंट जो कंपनी है इसका टोटल इक्विटी सेगमेंट के अंदर स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट होने वाला है। तो दोस्तों, अगर अभी आप चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन दबा दें ताकि नेक्स्ट वीडियो जो इस चैनल पर अपलोड हो नॉलेजेबल, उसकी भी जानकारी आपको मिलती रहे। दोस्तों, ये जो फंड है total open ended equity scheme fund है और इसमें टोटल आपका जो इन्वेस्टमेंट होगा स्मॉल कैप कैटेगरी के शेयर्स के अंदर होने वाला है। कंपनी का मकसद है कि इन्वेस्टर को अच्छे ज़्यादा रिटर्न्स दे सकें और जो भी उनका फंड हो वो डाइवर्सिफाइड portfolio के माध्यम से अलग-अलग कैटेगरीज के अंदर उनका इन्वेस्टमेंट करें। दोस्तों, BNP Paribas mutual funds के मुताबिक अगर आप इस फंड्स के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पर आपको लमसम में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो मिनिमम पाँच हज़ार रुपये से आपका इन्वेस्टमेंट स्टार्ट होगा। और अगर आप S I P systematic investment plan के माध्यम से इन्वेस्टमेंट करते हैं तो मिनिमम पाँच सौ रुपये मंथली आप इसमें इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। पारिबा स्मॉल कैप फंड्स का जो है Nifty small cap 250 TRI के बेंचमार्क के हिसाब से इनका इन्वेस्टमेंट होगा और टोटल इनका इन्वेस्टमेंट स्मॉल कैप फंड्स के अंदर ही होने वाला है। अगर इनके फंड्स मैनेजर की बात करें तो इनके senior fund manager Shiv Chanani हैं, जिनका कि अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड रहा है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा अनुभव रहा है। पिछले 24 सालों से ये मिड कैप और स्मॉल कैप सेक्टर्स के अंदर काम कर रहे हैं। तो पिछले 24 सालों का ट्रैक रिकॉर्ड के साथ में, अच्छे अनुभव के साथ में अभी इस फंड को ये रन करने वाले हैं। तो आने वाले फ्यूचर में उम्मीद की जा सकती है कि ये फंड्स में रिटर्न्स ज़्यादा मिलने की उम्मीद हो सकती है। कौन कर सकता है इस फंड के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट? तो दोस्तों, इस फंड के जो फंड मैनेजर के साथ में इनके जो सीईओ हैं सुरेश सोनी जी का कहना है कि अगर आप ऐसे फंड्स में इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश या प्लानिंग कर रहे हैं तो आप पहले से ही लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि अगर आप शॉर्ट टर्म में जाते हैं तो यहाँ पर कुछ फंड्स के अंदर आपको अस्थिरता या फिर आपका नुकसान होने जैसे उम्मीद हो सकती है। लेकिन अगर आप लंबे समय के इन्वेस्टर हैं और लंबे समय में अच्छे रिटर्न्स प्राप्त करना चाहते हैं तो जब आप ऐसे फंड्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो ये ओपनिंग स्टेटमेंट इस कंपनी के सीईओ की है। तो अगर आप लंबे समय के लिए प्लानिंग कर रहे हैं तो ऐसे फंड्स में इन्वेस्टमेंट की उम्मीद करके आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। क्योंकि पिछले दस सालों में अगर निफ्टी स्मॉल कैप का टीआरआई इंडेक्स देखें तो ट्वेंटी वन फीसदी रहा है इसका सीजीआर। उसी की उम्मीद के हिसाब से इसमें जो भी इन्वेस्टमेंट होगा वो स्मॉल कैप फंड्स के अंदर ही होगा। तो ट्वेंटी वन फीसदी का अगर पुराना ट्रैक रिकॉर्ड देखें दस साल का, तो आने वाले समय में भी अच्छे रिटर्न्स मिलने की उम्मीद रख सकते हैं। तो दोस्तों अभी आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में जा करके इसे कमेंट्स करके बताएं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में आप शेयर करें ताकि इस नए फंड के बारे में उन्हें भी जानकारी मिल सके। धन्यवाद।